आज हम जा रहे हैं हैं आज हम जा रहे हैं ब्रेट पकोड़ा बनाने के पहले हम चत्नी बनाते हैं उसके लिए लेंगे दो टमाटरा चार हरी मिर्च और एक स्मॉल साइज प्याज हाप इंच अद्रक का टुकड़ा और चार माच लशुन की कलिए से हम मिक्सर ग्राइंडर मे कर लेंगे और अब हम चलते हैं ब्रेट पकोड़ा की समाकरी बताते हैं सब पहले हम एक पाउल लेंगे और उस पाउल में हम लेंगे चार बड़े साइज के उबले हुए आलू को हम अच्छे तरह से मैस करते जाएंगे उसी में हम डालेंगे एक स्मॉल साइज का चौप किया हुआ प्याज प्याज और आलू को हम अच्छे से मिक्स करेंगे उसमें डालेंगे में हाफ टेबले स्पून चाट मसाला है एक एक इन टेबले स्पून धनिया पॉटर अんとर टेबले इसपून लाल मिर्स पाउडर आपके स्वाद के अनुसार 1 अब्री तेबले स्पून जीरा पॉटर और नम्क आपके स्वाद के अनुसार और इन सारे समागरियों को हम अच्छी तरह से मेक्स करेंगे हाफ टेबल स्पून गर्म मसाला अब हम बैटल बनाएंगे वेटल बनाने के लिए हम लेंगे तो बाउल बैसन आपको जिस कॉंटिटी में बनाना हो उतना बनाईए जो कि हमें ज्यादा बनाना है और इसके बैटल गाड़ा भी होता है थोड़ा ज्यादा ही वेच लगता है वन टेबल स्पून नमक लाल मिर्ट पाउडर आपकी घर में लोग जैसा तीखा खाता हो आप उसी साफ से डालिए और अब इसे हम थोड़े थोड़े पानी डाल के और मिक्स करेंगे ताकि इसमें लंस न बने इसमें मिक्स करके हम रख देंगे और अब हम लेंगे एक स्लाइस ब्रेट के ऊपर हम आलू का मिक्सर लगाएंगे उसे पूरे ब्रेट पे अच्छी तरह से हम फैलाते हुए मिक्सर को मिक्सर को अच्छी तरह से फैलाते हुए हम पूरे ब्रेट को कवर करेंगे और उपर से हम एक स्लाइस ब्रेट से उसे अच्छे से ढख देंगे इसी के उपर हम लगाएंगे टमाटर सॉस अच्छे पूरी प्रेट अच्छे तरस से पूरी पि लगाएंगे और अब हम डखेंगे इस पे दो पतले पतले कटे हुए पनीर के टुकरे हैं और फिर हम इसे भी ब्रेड स्लाइस ब्रेड से गवड कर देंगे और फिर लगाएंगे हम टमाटर सॉस अकर आपके पास हरी दह चतनी हो तो आप लगाईए चुक्कि मेरे पास आज हरी चतनी अब नहीं लगाया और अब हम लगाएंगे डालेंगे इस पर चीज को पूरे ब्रेट पर डालेंगे और उपर से अब हम डालेंगे एक और स्लाइस ब्रेट मैं आपको एक और ब्रेट डाल के दिखाती हूं ब्रेट के उपर हम लगाएंगे पूर आलू का मेक्सर और उसे हम स्लाइस ब्रेट से कवर करेंगे फिर हम लगाएंगे टोमाटर सॉस और इसी के उपर हम डालेंगे तो पतले पतले कटे हुए पनीर के स्लाइस और इसे हम फिर एक स्लाइस ब्रेट से कवर कर देंगे और हम फिर लगाएंगे टोमाटर सॉस या ग्रीन चटनी इसी के हम डालेंगे चीज आप ज्यादा चीज खाना पसंद करें तो ज्यादा डालिए कम चीज खाना पसंद करें तो कम डालिए आपके उपर ने पर करता है और आप एक स्लाइस ब्रेट से उसे ढग देंगे अब हम गैस पर कड़ा ही रख देंगे गर्मोंने और उसी में हम डालेंगे तेल और जब तक हमारा तेल गरम होता है हम अपने बेटल को ठीक कर लेंगे अब अपने बेटल संद के बेटल में डालेंगे हाप टेबल स्पून बेकिंग पाउडर अब एक चम्मच के साहता से हम अपने बेटल को चलाते हैं देखेंगे कि वह कहीं ज्यादा गाढ़ा या पतला तो नहीं है जब हमें लगे कि हमारा बेटल अभी ज्यादा गाढ़ा है तो हम इसी में थोड़ा पानी एड़ कर देंगे बेटल हमारा बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए हुआ पी ज़ाया हुआ है आज सबसे पहले चारो तरब से उससे हम डिप करेंगे आज तरब से डिप करेंगे और करने करेंगे ध्यान रखें हमारा ब्रेट टूटे नहीं उसके बाद अपने हाथों के साहता से हम इसे अच्छे से इस पर बेसल लगाएंगे कि हमारा तेल विदर गरम हो गया है अब इसे हम आराम से तेल भी डाल देंगे हाँ एक बात का दिहान रखेंगे इसे तलते समय हमें कराही में बहुत ज्यादा तेल नहीं डालना है अनिता यह डालने डालते वक्त तो यह हमारे उपर छीटे पड़ सकते हैं जब हमें लेगे कि हमारे पकोड़ा नीचे से अच्छे से सिख गया है तो इसे हम ध्यान से और सवधानी पूर्वक पर लड़ देंगे इसे हमें दूसरे साइड से भी अगर यह तल गया तो इसे चिम्टे के साहता से हम आराब से इसे चारो तरफ से से खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है अगर आपको हमारा यह रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और वैल आइटम को भी प्रेस करते हैं ताकि आगे जो भी रेसिपी बनाओं नोटिफिकेशन आपके पास चले जाए और अगर आपको कुछ ब सब्सक्राइब मेरा ब्रेट पकोरा कितने अच्छे तरह सिंग गया अब मैं इसे सर्फ करके दिखाती हूं मेरा ब्रेट पकोरा तयार हो गया अब इसे गरम गरम आप चटनी के साथ सर्फ करें कि अच्छे करेंगे अच्छे नोगे प्रेट पकोरा अब दो करेंगे अच्छे करेंगे लिए गया अब मैं जाती हूं